मैंने जैसे कि आपको बताया, अगर बहुजन समाज पार्टी माननीय बहन कुमारी mayawati जी मुझे आशीर्वाद देती हैं और समाज मुझे अनुमति देता है तो ही मैं चुनाव लड़ने का काम करूंगा।
आज हम एनआईटी के वार्ड नंबर पाँच में आए हुए हैं। हमारे साथ बहुजन समाज पार्टी के युवा नेता नीरज प्रेमी जी हैं। आज हम उनसे बात करेंगे। सर, BSA National News में आपका स्वागत है।
धन्यवाद जी।
सर, आपको जो ये सैनिटाइजर का काम कर रहे हैं वार्ड नंबर पाँच में, कब से आप लोग सैनिटाइजर कर रहे हैं?
देखिए, सैनिटाइज़र का काम आज से करीब पंद्रह दिन पहले से चल रहा है और आधे से ज़्यादा वार्ड नंबर पाँच को हम सैनिटाइज़ कर चुके हैं। और भी अन्य क्षेत्रों में जहाँ से हमारे पास फ़ोन कॉल आ रहे हैं, जहाँ से हमको सूचना मिल रही है कि वहाँ पर सरकार द्वारा सैनिटाइज़र नहीं हुआ, वहाँ भी हम सैनिटाइज़र कर चुके हैं।
सैनिटाइजर के अलावा और लोगों की क्या मदद कर रहे हैं आप?
देखिए, सैनिटाइज़र के अलावा लॉकडाउन के दूसरे तीसरे दिन से अभी ये तो कोई अंदाज़ा नहीं कि कितने परिवारों को हम राशन दे चुके हैं, लेकिन रोज़ाना पचास से साठ परिवारों को राशन पहुंचाने का काम कर रहे हैं। और लोगों के इतने फ़ोन कॉल आ रहे हैं कि जहां पर प्रशासन द्वारा, सरकार द्वारा कोई भी कहीं भी राशन नहीं पहुंच रहा है। और लोगों की मेन समस्या हमें दिख रही है कि लोगों के घर जाते हैं कि हमें पता लगता है कि ये लोग वाकई में ही काफ़ी दिनों से अपना भरपेट खाना नहीं खा पा रहे हैं। इसलिए घर का जो भी सामान पूरा तेल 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 हो गया, चीनी, आटा, दाल वगैरह सब चीज़ हम पहुंचाने का काम कर रहे हैं जहां से हमको सूचना मिल रही है वहां पर।
अभी नगर निगम के चुनावों में काफ़ी समय बचा है, लगभग एक साल का। क्या आपका क्या मन है कि आप चुनाव लड़ेंगे?
देखिए, अभी चुनाव लड़ने का कोई फाइनल डिसीज़न मेरा नहीं है। अगर समाज मुझे अनुमति देता है और बहुजन समाज पार्टी मुझे अनुमति देती है तो मैं चुनाव ज़रूर लड़ूंगा।
प्रेमी जी, आपको समाज सेवा करने की प्रेरणा कहाँ से मिली?
देखिए, मेरा पूरा परिवार शुरू से ही एक समाज सेवा करता आ रहा है। हमारे दादाजी स्वर्गीय श्री रिचपाल सिंह प्रेमी जी, जो आज से दो वर्ष पहले ये धरती छोड़ कर के चले गए और दो साल से उनके जाने के बाद एक उनके नाम को चलाने के लिए, जैसे कि वो शुरू से समाज सेवा करते आ रहे थे, कोई मतलब कि यहाँ की जनता ये ना कहे कि उनके जाने के बाद कोई परिवार में ऐसा बंदा नहीं निकला, तो उनके नाम के लिए और उनके सिखाए हुए रास्ते कदमों पर मैं चल रहा हूँ और समाज सेवा कर रहा हूँ।
वार्ड नंबर पाँच के लोगों से आप क्या अपील करना चाहते हैं?
वार्ड नंबर पाँच के लोगों से मैं शुरू से ही अपील करता आ रहा हूँ कि सबसे पहले तो वो इस बीमारी से बचने के लिए अपने घर में रहें, बाहर ना निकलें और अपने परिवार के लोगों का ध्यान रखें। और जैसे कि वार्ड नंबर पाँच की अगर मैं आपको बात बताऊं तो वार्ड नंबर पाँच एक जीवन नगर गोछी और बीच में सोना रोड से संजय कॉलोनी, अपना घर सोसाइटी, जवाहर कॉलोनी, सारन और पर्वतीय कॉलोनी, ये वार्ड नंबर पाँच के अंदर आता है। जो वार्ड नंबर पाँच की पार्षद श्रीमती ललिता यादव जी हैं, वो सोना रोड से इधर वाले इलाके को जो अपना घर संजय कॉलोनी और पर्वतिया कॉलोनी है, सिर्फ उस इलाके को अपने वार्ड का हिस्सा समझती हैं, क्योंकि जो जीवन नगर और गोची का इलाका है उसे तो अपने वार्ड का हिस्सा समझती ही नहीं है। वहाँ पर लोगों की इतनी परेशानियाँ हैं, इतनी परेशानियाँ हद से ज़्यादा। आप एक बार जा कर के देखो कि इधर के रोड से उधर वाले हिस्से का क्या हाल है और इधर वाले हिस्से का क्या हाल है। उन्होंने वो उन्होंने तो कभी उस उस हिस्से को अपने वार्ड का हिस्सा समझा ही नहीं।
लेकिन पार्षद तो कहते हैं कि हमने काफ़ी काम कराया क्षेत्र में।
नहीं, वो तो काम अगर आप कहो तो मैं आपको चल चल करके दिखाता हूँ, वो तो काम दिख जाएगा आज क्या हाल है। पूरा ललिता यादव जी को भी पता है, विधायक नीरज शर्मा जी को भी पता है कि क्षेत्र का क्या हाल है। एक घुटने घुटने बल पानी भरा हुआ है। लॉकडाउन के भी, लॉकडाउन में घर लोग घर लोगों से परेशान है कि घर से बाहर नहीं निकल पा रहे। अगर थोड़ी बहुत कोई हवा लेने के लिए घर से भी बाहर बैठना चाहता है तो वो भी नहीं बैठ पाते हैं वो, क्योंकि पानी इतना है, बदबू इतनी है, लोग बाग बहुत परेशान हो रहे हैं इस इस बार लॉकडाउन में।
तो यदि जनता आपको मौका देती है तो वार्ड नंबर पाँच में आप क्या काम कराएंगे?
देखिए, अभी इलेक्शन लड़ने का कोई फाइनल डिसीज़न मेरा नहीं है। मैंने जैसे कि आपको बताया, अगर बहुजन समाज पार्टी माननीय बहन कुमारी mayawati जी मुझे आशीर्वाद देती हैं और समाज मुझे अनुमति देता है तो ही मैं चुनाव लड़ने का काम करूंगा। और मैं कोई नेता नहीं हूँ, ना ही मुझे नेता बनना। मैं तो एक छोटा सा समाज सेवी हूँ और एक छोटी सी इस कम इस छोटी सी उम्र में समाज की सेवा कर रहा हूँ। अगर मुझे मौका मिला, अगर मुझे आगे भी जीत जीत हुई तो मैं वार्ड को सिर्फ चमकाने का काम करूंगा। अपने घर में बैठ के, अपने घर में अपनी सीट पर बैठने का काम कोई नहीं करूंगा। जैसे कि हमारी पार्षद ललिता यादव जी ये काम बहुत ही बेखूबी से निभा रही हैं। लोगों ने पार्षद बना करके भेजा, हालांकि ये रहा कि चुनाव में उनको इस एरिया से कम वोट मिली, तो ये नहीं है कि कम वोट मिली तो पार्षद उस एरिया को अपना वार्ड का हिस्सा ही ना माने। उन्होंने कभी भी इस वार्ड को हिस्सा, अपने वार्ड के इस हिस्से को नहीं समझा। और यहाँ तक कि लोगों को ये भी नहीं पता कि हमारी वार्ड की पार्षद है कौन। वो अच्छे से वार्ड पार्षद का नाम भी नहीं जानते, क्योंकि वो कभी जीतने के बाद वार्ड में गई नहीं। लोग तो जब जानेंगे कि वार्ड की पार्षद है कौन।
तो ये थे समाज सेवी बहुजन समाज पार्टी के युवा नेता neeraj premi जी। अगर आपको ये खबर अच्छी लगी तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।